नमस्कार, exotic web media digital channel में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। Health Awareness सीरीज़ में आज हम बात करने वाले हैं नेचुरोपैथ की। नेचुरोपैथ क्लिनिक gujarat में फर्स्ट है और surat में है वो। वो हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है। Nature care clinic उनकी जो फाउंडर है डॉक्टर ममता सोनी जी। ममता जी, आपका स्वागत कर रही हूँ हमारे स्टूडियो में। ममता जी के बारे में हम थोड़ा सा पहले जानेंगे। ममता जी, ये जो nature care clinic है आपका और gujarat में फर्स्ट है और हमारे surat में है, आप हमारे surat में है, वो हमारे लिए बहुत गर्व की बात है। तो ये आपने कैसे शुरू किया और इस क्लिनिक में क्या-क्या है वो बताइए।
ये क्लिनिक की शुरुआत मैंने अपने घर से की थी और आज इसको ट्वेंटी वन इयर्स हुए हैं।
जी।
और उसमें हम लोग हेयर ट्रीटमेंट देते हैं, स्किन ट्रीटमेंट देते हैं। बालों की कोई भी समस्या हो, हेयर फॉल है, डैंड्रफ है, एलोपेशिया है, स्प्लिट एंड्स है, कोई भी केमिकल ट्रीटमेंट की वजह से अगर आपके बाल डैमेज हुए हैं, सफ़ेद बालों के लिए हम नेचुरल मेहंदी यूज़ करते हैं, सारी ही ट्रीटमेंट हम लोग देते हैं। जो भी समस्या बालों की होती है, सारी हम नेचुरल प्रोडक्ट से ही उस पर ट्रीटमेंट देते हैं।
जी, बालों के साथ साथ और भी आप मतलब ट्रीटमेंट करते हैं शायद मेरे ख्याल से, तो उनके बारे में भी थोड़ा सा बताइए।
जी, वहाँ पे ऑयल मसाज होता है, हेयर पैक्स होता है, हमारे काफ़ी ऑयल है, शैम्पू है, फिर हिबिस्कस से बना हुआ जेल है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो होम केयर के रूप में हम लोग देते हैं। और जिनको जो प्रॉब्लम होता है उस हिसाब से ही वो प्रोडक्ट डिसाइड करते हैं कि किसको क्या देना है।
जी, मतलब प्रोडक्ट के साथ साथ मतलब आप जो ट्रीटमेंट करती है, और आज हमने टॉपिक भी वही लिया है क्योंकि ये हमारी Health Awareness सीरीज़ चल रही है, उसके अंदर आज हमने ये टॉपिक लिया है कि हेयर एंड स्किन प्रॉब्लम्स जो आजकल लोगों की ये बहुत ज़्यादा समस्या हो गई है। लोगों को बहुत ज़्यादा हेयर की प्रॉब्लम्स हो रही है, जैसे कि हेयर डैमेज हो रहे हैं, हेयर फॉल है, फिर अ, बालों की झड़ने की समस्या सबसे ज़्यादा है मेरे ख्याल से, और महिलाओं की कंप्लेन ये सबसे ज़्यादा है। पर आ, मेरा मानना है कि महिलाओं की नहीं पर सभी लोगों को प्रॉब्लम है, यूनिवर्सल प्रॉब्लम है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे?
यूनिवर्सल स्ट्रेस कम लेंगे।
जी।
<laughs> सबसे बड़ा इश्यू आजकल स्ट्रेस का है।
जी। जी।
जो हम खाते पीते हैं वो भी पहले जैसा नेचुरल नहीं है।
जी।
सारा बहुत सारा फर्टिलाइज़र केमिकल मिला हुआ हम जो खाना खाना खाते हैं उससे हमें प्रॉपर नरिशमेंट नहीं मिलता है।
जी।
फिर सबकी लाइफ बहुत ही स्ट्रेसफुल हो रखी है।
जी।
ये सारी समस्या की वजह से सभी को हेयर प्रॉब्लम हो रहे हैं इन दिनों।
जी। तो अ, इस अ, अ, थोड़ी सी हम बताएंगे कि अगर अ, अ, है आपका नॉर्मल एक हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा बालों का झड़ने की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा है, तो उसके लिए अ, थोड़ी सी टिप्स हम देंगे दर्शकों को।
एक तो पौष्टिक खाना खाना चाहिए, say no to junk food, proper नींद लेनी चाहिए, थोड़ी एक्सरसाइज करनी चाहिए, पानी ज़्यादा पीना चाहिए, बालों में ऑयलिंग करना चाहिए, कोई भी केमिकल से दूर रहना चाहिए, जो आजकल बहुत केमिकल का यूज़ होने लगा है।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ों से थोड़ा हमें बच के रहना चाहिए।
जी। और भी एक चीज़ है कि अ, कम उम्र में बाल सफ़ेद हो जाते हैं, तो उसका रीज़न क्या है?
पहले के टाइम में क्या होता था, जब ममीज़, new ममीज़ प्रेग्नेंट होती थी तो बहुत पौष्टिक आहार खाती थी, और आजकल जंक फूड का यूज़ बहुत बढ़ गया है।
जी। जी। जी।
प्रेगनेंसी में लोग समझते नहीं हैं। अगर प्रॉपर प्रेगनेंसी के दौरान ध्यान दिया जाता है, स्ट्रेस कम लिया जाता है, तो उससे बहुत ही फ़र्क पड़ता है बच्चों में।
जी।
और बच्चों को भी आजकल स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा होता है, स्टडीज़ का, फिर गोल अचीव करने का, बहुत सारे बच्चों को स्ट्रेस होते हैं।
बढ़ बढ़ गए हैं। जी। जी। जी।
हम मानते हैं कि बच्चों को क्या टेंशन होना चाहिए, पर सबसे ज़्यादा बच्चों को स्ट्रेस होता है, तो वो अगर थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं तो उससे भी ये प्रॉब्लम थोड़ी हेरिडिटरी भी हो सकती है कि अगर मम्मी पापा को छोटी एज में सफ़ेद बाल हुए हो, ऑयलिंग कम करने से भी ये समस्या होती है, अलग अलग शैम्पूज ट्राई करने से।
जी। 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 जी।
आजकल बच्चों में जेल का यूज़ करना बहुत बढ़ गया है, स्टाइलिंग जेल
बहुत बढ़ गया है। अ, बच्चों में तो है ही, लेकिन यंग जनरेशन में ज़्यादा है, तो उनको भी हम कुछ कहेंगे।
बहुत ज़्यादा है। हाँ, तो ये सारी चीज़ों से दूर रहना चाहिए।
जी, जी, जी।
हाँ,
और ये हुई हमारी अ, मतलब छोटी उम्र में जो सफ़ेद बाल हो जाते हैं उनके बारे में हमने थोड़ी सी टिप्स दी, और जिनके बाल ज़्यादा झड़ रहे हैं उनके लिए भी हम थोड़ी सी टिप्स देंगे।
एक तो जब आपको पता चलता है कि आपके हेयर फॉल शुरू हुए हैं, अगर तभी से आप केयर करना शुरू करते हो तो वो बढ़ नहीं जाएगी समस्या आपकी।
जी, जी।
तो पहले तो ये हमें देखना है कि हमारा हेयर फॉल किस वजह से हो रहा है। आप प्रॉपर खाना खा रहे हो, टाइम पे खाना खा रहे हो, आप प्रॉपर नींद ले रहे हो, बेसिक जो है वो पूरा आपके डाइट के ऊपर हो जाता है।
जी। जी जी जी।
आप जितना अच्छा डाइट लोगे उससे आपका अच्छा रहेगा और डाइट से भी साथ में it should be on proper time.
जी।
आजकल जो नहीं कर पाते हैं कि प्रॉपर टाइम पे खाना खाना, तो ये समस्या होती है उसकी वजह से।
ये हो सकती है। जंक फूड से भी क्या ये होता है क्या कोई प्रॉब्लम?
बिल्कुल होता है।
जी।
जंक फूड में आपको कुछ नरिशमेंट नहीं मिल रहा है, सिर्फ आपका पेट भर रहा है।
जी।
तो जो प्रॉपर आज आप ड्राई फ्रूट्स अगर खाते हो या घर की रोटी खाते हो, बाजरे की रोटी, ज्वार की रोटी, वो खाओ और मैदा खाओ। मैदा इज़ टोटली प्रोसेस्ड, तो that is not giving you any benefit.
जी। बिल्कुल बिल्कुल राइट।
Hmm
दर्शक मित्र, हम बात कर रहे हैं HEALTH Awareness show, show के अंदर आज nature care clinic के जो फाउंडर है और gujarat का ये फर्स्ट नेचुरोपैथ क्लिनिक है, उनकी फाउंडर डॉक्टर ममता सोनी जी से, जो आज हमारे यहाँ है और हम बात करेंगे हेयर एंड स्किन के बारे में। हम थोड़ी सी टिप्स दे रहे हैं, ममता जी से ले रहे हैं टिप्स, क्योंकि वो भी इतनी सुंदर दिख रही है, तो इतना अच्छा, इत, इतना अच्छा मतलब वो खुद भी यूज़ करती है अपना जो प्रोडक्ट है, अपनी जो ट्रीटमेंट है वो खुद भी कर रही है, तो उससे दिख ही रहा है कि वो आ, कितना अच्छा होगा। तो आ, अभी हम चलते हैं नेक्स्ट जो हमारी स्किन की हम बात करते हैं। स्किन में ज़्यादातर लोगों को आजकल यंग दिखने का ज़्यादा लोगों को वो हुआ है कि आ, मेरी स्किन
tight
टाइट हो, मतलब यंग दिखने के लिए स्किन की ट्रीटमेंट कुछ भी करवाते हैं, तो क्या वो सही है?
ट्रीटमेंट करवाते हैं उससे ज़्यादा मैं ये फोकस करूँगी कि हमारी स्किन कैसी अच्छी रहे।
जी जी।
स्किन अच्छी रहने के लिए आप थोड़ी फेस की एक्सरसाइज करिए, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए, अपना अर्थ जो है that is also seventy percent water.
जी। जी।
तो अगर हम हमारे डाइट की डाइट से ज़्यादा अगर सेवेंटी परसेंट पानी पे फोकस करते हैं, इट इज़ नॉट ओनली पानी, आप उसमें कोई भी लिक्विड भी ले सकते हो, बटर मिल्क, छाछ ले लो, कोई जूस ले लो, नींबू शरबत ले लो, आजकल वाटरमेलन अच्छे मिल रहे हैं तो वाटरमेलन खा लो। जितना हेल्दी खाओगे उतनी स्किन, व्हाट इज़ इंटरनल वो बाहर दिखेगा आपका, वो बहुत इम्पोर्टेंट है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फेस पे ज़्यादातर मेकअप करने से कुछ प्रॉब्लम होती है क्या? क्योंकि आजकल अ, मतलब ज़्यादातर मैं बात कर रही हूँ कि शोज़ वगैरह ज़्यादा चलते हैं, ब्यूटी पेजेंट के शोज़ बहुत ज़्यादा चलते हैं, आप आपने देखा होगा। तो ज़्यादातर कई लोग ऐसे भी हो कि उनको डेली मेकअप करना पड़ता है, तो उनको क्या करना चाहिए?
मेकअप जितना कम से कम रख सको उतना रखिए। मेकअप करने से पहले अगर फेस पे आप अच्छे से आइस लगा देते हो तो उससे क्या होगा, स्किन के पोर्स बंद हो जाएंगे और फिर आप मेकअप करिए।
जी।
और मेकअप का जैसे ही काम ख़त्म हो जाता है उसको अच्छे से पूरा निकाल दीजिए और हो सके तो मेकअप को जितना अवॉइड कर सकते हो उतना करिए, because we always say be beautiful naturally.
जी, जी। <laughs> अ, बिल्कुल सही बात है जी। बट जिनको ज़रूरत है करना ही पड़ेगा कि जैसे कि like एक्टर है, अगर उन उनको तो कंपलसरी करना ही पड़ेगा।
करना पड़ेगा।
तो उनके लिए हम ऐसा कुछ करें कि वो उनका सही रहे, मतलब मेकअप करने के बाद उनको जो केयर करनी है वो कर सके। और हेयर की भी हम बात करें तो हेयर हेयर डाई लोग ज़्यादा करते हैं। बाल सफ़ेद आजकल कम एज में ही लोगों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं, तो हेयर डाई कंपलसरी लोग करते हैं, मेहंदी यूज़ करते हैं, तो क्या वो अ, कितना मतलब सही है?
हो रहे हैं। मेहंदी शुरू से ही अच्छी रही है, पर मेहंदी की क्वालिटी इज़ इम्पॉर्टेंट. अगर आप अच्छी क्वालिटी की मेहंदी यूज़ करते हो तो मेहंदी ही हमेशा एडवाइजेबल है।
जी।
आज कलर यानी it is hundred percent chemical जो बालों को काला कर रहा है, तो जितना आप मेहंदी का यूज़ करो उससे बाल कोई ख़राब नहीं होते हैं।
जी। जी।
और हमारे यहाँ तो बहुत लोग कलर से मेहंदी पे स्विच ऑन हुए हैं, जो मैं अक्सर फेसबुक पे रखती हूँ कि लोग कितना प्यार से मेहंदी करवाते हैं, कलर छोड़ के उन्होंने मेहंदी शुरू की है and they are very happy, बहुत खुश होते हैं क्योंकि कलर से क्या होते हैं, बाल बहुत एक तो ड्राई होते हैं, फ्रीजी हो जाते हैं, हेयर फॉल होता है।
हाँ। जी, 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 जी। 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 जी।
और जैसे ही आप मेहंदी स्विच करते हो आपकी बालों की क्वालिटी एकदम अच्छी हो जाती है।
जी। पर अ, महिलाओं की अ, अ, हमारे यहाँ क्वेश्चंस भी काफ़ी सारे आए हुए थे। अ, अ, लोगों ने जब भी हम बात हुई कि भाई ये शो होने वाला है तो लोगों के क्वेश्चंस भी काफ़ी सारे आए हैं, तो उनमें से मैं दो तीन क्वेश्चंस आपको पूछूंगी। कई उसमें से ज़्यादातर जो आए हैं क्वेश्चंस वो आजकल लोग ऑनियन ऑयल यूज़ कर रहे हैं, उसके बारे में लोगों ने ज़्यादा पूछा है कि ऑनियन ऑयल से बाल बढ़ते हैं, तो इसके बारे में बताइए, या सही है या अ, क्या करना चाहिए उसके लिए?
मैं जो चीज़ करती हूँ उसी के बारे में बताती हूँ।
जी।
तो मैं आज तक कभी भी अनियन यूज़ नहीं किया है और मेरे यहाँ जैन क्लाइंट्स बहुत है और उनको अनियन बिल्कुल ही नहीं चलता है।
जी। जी। जी।
और अगर बिना अनियन के भी अगर अच्छा रिजल्ट मिलता है तो why should I try also.
जी।
तो मैंने बिल्कुल ट्राई नहीं किया है।
बिल्कुल।
जिनको अच्छा लगता है वो करते रहे।
जी। अ, हाँ, करते रहे, लेकिन उनसे अ, कई लोगों को इरिटेट भी होता है कि उसकी स्मेल्स इतनी गंदी आती है जब लगाते हैं तब, तो उ, उसके अगेंस्ट में क्या करें?
यस।
अगर ऑनियन ऑयल यूज़ नहीं करते हैं तो आपका सजेशन क्या है कि क्या करना चाहिए?
सिर्फ अनियन ज़रूरी नहीं है कि अच्छा रिजल्ट देगा, काफ़ी सारी दूसरी चीज़ें भी है।
जी।
आज नारियल तो सबसे बेस्ट ही माना जाता है, आप नारियल का यूज़ करिए, एलोवेरा का यूज़ करिए, ये सारी चीज़ें अच्छी होती है जो मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ, तो मैं उसके बारे में बता सकती हूँ।
जी।
पर अनियन एक तो बहुत ही बदबू होता है और मैं इसीलिए यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मैं उसे तामसी मानती हूँ पर्सनली।
जी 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 जी।
तो
जी। अ, अभी बात करेंगे हम ट्रीटमेंट के ऊपर जाएंगे। आपके यहाँ कौन सी कौन सी ट्रीटमेंट कैसे होती है? क्योंकि अ, अगर किसी को करवानी है, समझिए कि उनके बाल झड़ रहे हैं और बाल को ज़्यादा उनको बढ़ाना है, तो उसके लिए क्या करना है, आपको कैसे मतलब कंसल्ट कर सकते हैं?
उसके लिए पहले तो एक अपॉइंटमेंट लेके कंसल्टेशन अगर हम करते हैं तो उससे ज़्यादा समझ में आएगा कि आज मैं उनके बारे में कुछ जानूंगी कि उनको किस वजह से ये प्रॉब्लम हुए हैं, तो हम उनको अकॉर्डिंगली गाइड कर सकते हैं।
जी। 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 जी।
आज बिना कंसल्टेशन के मैं आपको जानती नहीं हूँ तो कैसे आपके बारे आपकी समस्या कैसे समझ पाऊँगी?
जी। बट बेसिक हम बताते हैं कि नेचुरोपैथ का जो रिजल्ट है वो कैसे, मतलब आपके यहाँ क्लाइंट्स काफ़ी सारे आते होंगे, काफ़ी लोग ट्रीटमेंट करवाने आते भी होंगे, तो उसका रिजल्ट क्या है और कैसे मतलब कितने टाइम में मिलता है?
हम्म हम्म हम्म। एक तो हम लोग कभी एडवर्टाइज नहीं करते हैं हमारे क्लिनिक के बारे में, और जो भी आता है वो किसी ना किसी के रेफरेंस थ्रू ही आता है।
जी। जी। जी।
अगर जिनको अच्छा रेफरेंस, अगर अच्छा रिजल्ट मिलता है तो नेचुरली वो आने ही वाले हैं।
जी। बिल्कुल।
और आज 21 साल में मैंने कभी भी एडवर्टाइज नहीं की है।
जी, बहुत अच्छी बात है। जी।
अ, सबको वाया वाया पता चल रहा है और सब आ रहे हैं, तो एक कॉन्फिडेंस से लोग आते हैं।
जी। जी।
जैसे अगर आपको अच्छा लगा तो आप चार लोगों को बताएंगे हमारे बारे में, तो वैसे ही मैं इतने सालों से काम कर रही हूँ।
जी जी। जी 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 जी। जी जी जी। बहुत ही अच्छी बात है। अ, अभी हम बा, बात करेंगे अ, अभी जो कोरोना वायरस चल रहा है, तो लोगों को रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ानी है, उसके लिए लोग कुछ भी करते हैं, क्योंकि अपने आप को बचाना है तो कुछ तो करना ही पड़ेगा।
हम्म, हम्म, करना ही पड़ेगा।
तो आप क्या कहेंगे इसके लिए, क्या करना चाहिए?
एक तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ानी चाहिए हमें। हर एक को आजकल इम्यूनिटी बढ़ाना ही पड़ेगा, तो ही हम सरवाइव कर पाएंगे।
जी। बिल्कुल।
क्योंकि लॉकडाउन भी गवर्नमेंट कितने वक्त रखेगी, दैट इज़ नॉट प्रैक्टिकल. हाँ, तो अगर हमें हमारी इम्यूनिटी बढ़ानी है तो च्यवनप्राश आप खा सकते हो।
प्रैक्टिकल जी
च्यवनप्राश के अलावा सुबह रोज़ उठते ही नींबू पानी पियो।
जी
नींबू पानी में थोड़ा सा अदरक मिला दो, पुदीना मिला दो, लेमन ग्रास मिलाओ, और अपने बहुत सारे हर्ब्स होते हैं, स्पाइसेस होते हैं, वो सारे मिला के आप उसका गर्म पानी बना के पी सकते हो।
जी जी जी
और अभी हम भी within very short time period of time एक इम्यून बूस्टर पाउडर लेके आ रहे हैं, जो आपको सिर्फ एक चम्मच गर्म पानी में मिला के पी लेना है, तो उससे आपकी इम्यूनिटी काफ़ी बढ़ेगी।
बहुत अच्छी बात जी।
और यही चीज़ इतने दिनों में हमने किए हैं, हमारे नेबर्स को दिए हैं, तो सबका फीडबैक बहुत ही अच्छा रहा है इसके बारे में।
अच्छा जी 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 जी। ओ, तो मतलब आपने आ, मैं सोच ही रही थी कि ऐसा कुछ आप करिए तो आपने बता ही दिया कि आ, रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए आपने पाउडर लॉन्च कर ही रही है उसके लिए आपको बहुत बहुत शुभेच्छा जल्दी ही वो लॉन्च हो जाए और लोगों को हेल्प मिल जाएगी उससे।
जी। जी। Thank you.
अ, अभी क्लिनिक में जो ट्रीटमेंट हो रही है और अ, कैसे मतलब आपके क्लिनिक पे आ सकते हैं मतलब कौन सी टाइम पे विजिट कर सकते हैं कहाँ पे है आपका क्लिनिक वो हमारे दर्शकों को बताइए।
मेरा क्लिनिक Parle पॉइंट पे है।
लेकिन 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 उससे पहले एक मेरा क्वेश्चन है कि इस दौरान ये आपने नेचुरोपैथ जब क्लिनिक का सोचा और आपने क्लिनिक लॉन्च किया क्लिनिक खोला तब कुछ ऐसा अनुभव रहा जो प्रेरणादायी हो आपके लिए या कुछ यादगार अनुभव हो आपके लिए?
ऐसे तो बहुत सारे हैं।
जी बट कोई खास हो आपके लिए?
एकदम खास जो है वो ये है कि मैंने अपने प्रोडक्ट्स अपने प्यारे हेमा मालिनी जी को दिए थे।
जी जी।
मैंने सिर्फ उनको भेजे थे और एक दिन उनका सामने से कॉल आया कि आप मुझे मिलने आ जाओ।
जी। जी। जी।
आज मुझे उस बात की खुशी है कि वो तो बहुत सारे बेस्ट प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं और अगर फिर भी उनको हमारे प्रोडक्ट्स अच्छे लगे तो वही हमारे प्रोडक्ट की स्ट्रेंथ है।
बिल्कुल बिल्कुल। स्ट्रेंथ है राइट बिल्कुल।
उन तो I always feel happy about it कि चलो आज उनको गिफ्ट दे दिए, बड़े लोगों को गिफ्ट दो और भूल जाओ।
जी।
ये ऐसी मेंटालिटी थी हम लोग, ऐसी होती ही है कि आप देके भूल जाओ क्योंकि उनके यहाँ से रिस्पॉन्स आए नहीं आए हमें पता नहीं है।
होती थी। राइट। बिल्कुल बिल्कुल।
पर जब उनको सारे प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी मिली तो उनकी पूरी फैमिली अपने प्रोडक्ट्स आज के दिन में भी सारी अपने यूज़ करते हैं and she is very happy.
जी।
वो अपने Parle point क्लिनिक पे विजिट भी कर चुके हैं।
बहुत ही अच्छी बात है। आ, बहुत ही अच्छी बात है कि ऐसे ही मतलब ये जो नेचुरोपैथ है उसकी लोगों को शायद ऐसा मानना होगा कि इसकी जो प्रोडक्ट है वो ज़्यादा महँगी होगी, तो उसके बारे में क्या आप कहते हैं? महँगी है प्रोडक्ट कि लोग परचेस करके यूज़ कर सकते हैं क्या?
आज मेरे पास जॉब जो करते हैं वो लोग भी आते हैं। आज टीचर्स हैं, पोस्ट ऑफिस में हैं, बैंक में हैं, तो मैं नहीं मानती हूँ कि मेरे प्रोडक्ट्स इतने एक्सपेंसिव है। आज सबको ही वो कॉस्ट इफ़ेक्टिव है, बिकॉज़ आपको जब कोई अच्छी क्वालिटी मिलती है तो वो ही हमें देखना है कि आपको कहाँ अच्छी क्वालिटी मिलती है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
वैल्यू फॉर मनी।
हाँ बिल्कुल। और आजकल लोगों को ये भी है कि चलो ये ऑनलाइन में भी सर्च करते हैं या कहीं पे भी सर्च करते हैं, ऑनलाइन प्रोडक्ट ज़्यादा लोग आजकल मतलब शॉपिंग कर रहे हैं, तो कुछ अलग आ जाए, कुछ अलग यूज़ करो, इससे बेहतर है कि कुछ जान जानने के बाद आप इसको यूज़ करेंगे तो वो उसका रिज़ल्ट आपको अच्छा मिलेगा। और जैसे आयुर्वेद है, जैसे होम्योपैथ है, उसी तरह से ये नेचुरोपैथ है। और नेचुरोपैथ का नॉलेज अगर आपको नहीं है तो आप गूगल पे जाके उसके बारे में सर्च कर सकते हो, देख सकते हो, तो आपको उसके बारे में जानकारी भी मिलेंगी और इसका रिज़ल्ट कितना मिलता है वो भी आपको उसके अंदर शायद मिल सकता है। तो ऐसे ही आज हमारे ममता जी यहाँ पे आए थे और ममता जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि बहुत अच्छा आपने अ, मतलब इंफॉर्मेशन दिया हेयर एंड स्किन के बारे में। लेकिन और एपिसोड हम करते रहेंगे आगे कि लोगों को ज़्यादा अवेयरनेस हो, ज़्यादा लोगों को जानकारी मिले नेचुरोपैथ के बारे में। और अभी आप बताइए, आप आपको अगर किसी के किसी को ट्रीटमेंट करवाना है तो कैसे आपके यहाँ वो विज़िट कर सकता है?
Parle point पे मेरा क्लिनिक है और सब कुछ अपॉइंटमेंट से ही होता है। और अभी फ़िलहाल लॉकडाउन की वजह से हमारे timing ten thirty to three o'clock के है। जैसे ही कुछ अपने प्यारे मोदी जी कुछ अनाउंस करेंगे तो फिर टाइम टाइम बढ़ा देंगे फिर।
बिल्कुल। और ममता जी खुद देखती है सब जो अपने क्लाइंट है उसको और ट्रीटमेंट करती है, तो बहुत ही अच्छी बात है। आज हमें भी यहाँ पे वो आई है और इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है सबको, तो हमें भी अच्छा लग रहा है। और हमारे चैनल का जो मोटो है यही है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस करे, चाहे कोई भी टॉपिक हो। अभी हमने HEALTH Awareness show, ये पूरा हमारा मंथ चलेगा, तो HEALTH Awareness show में हम सबको मतलब अवेयरनेस ऐसी करते हैं कि लोगों को काम आए। कुछ ऐसी ऐसी चीज़ हमारे चैनल के माध्यम के द्वारा हम बता रहे हैं कि लोगों के कुछ काम लगे।
और ऐसे ही दर्शक मित्र, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ज़रूर से अ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, यूट्यूब पे, वेबसाइट पे विजिट करिएगा, Facebook PAGE है उनको भी like करिए, और डॉक्टर ममता सोनी को भी अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो ज़रूर से nature care clinic नेचुरोपैथ पे डॉक्टर ममता सोनी आप सोशल साइट्स पे उनको फॉलो कर सकते हैं। और, और एक बात मैं बताना चाहती हूँ हमारे दर्शकों को, अभी तक हमारे सोशल मीडिया पे 35 लाख से ऊपर हमारे व्यूअर्स हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो उस सभी को मैं बहुत धन्यवाद करती हूँ, सभी की मैं आभारी हूँ, क्योंकि इतने कम समय में बहुत चैनल को अ, चालू किया हुआ है, बहुत शॉर्ट टाइम हुआ है और कम टाइम में लोगों ने हमें बहुत प्यार दिया है। लोगों के बहुत सारे कमेंट्स है, फेसबुक पे लोगों ने कमेंट्स किया है, रेटिंग दिया है, 4.9 रेटिंग तक लोगों ने दे दिया है और कमेंट्स भी बहुत अच्छी उन लोगों ने दी-, दिखी है, जिन्होंने पण लिख, अ, मतलब कमेंट्स दिया है। सभी का तो मैं नाम अभी नहीं ले सकती क्योंकि बहुत लंबा लिस्ट है, तो उन सभी की मैं आभारी हूँ कि ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। और, अ, हर रोज़ अभी पूरे वीक, पूरे मंथ डेली अवेयरनेस शो चलते रहेंगे, तो ज़रूर हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you so much. Thank you Mamta, Mamta ji, आपका भी आभार।
Thank you, thank you so much.
जी।